अश्कार दोस्तों आव सीके चैनल में आपका स्वागत है आज मैं न्यूबार्ण बेबी के लिए फुल आस्तिन का बेबी फ्रॉक बनाऊंगी इसके लिए मैंने बर्धमान का बेबी सॉफ्ट बुल लिया है और दस नंबर की सलाई तो दस नंबर की सलाई पे मैंने 60 फंदे डाल लिया है और चार लाइन उल्टा उल्टा बुना है जिससे दो उल्टे फंदो की धारी सामने से और दो पीछे से आ गई है तो अब ये हमारा पाच्वा लाइन है तो पहले फंदे मैंसे नीट वाइस स्लाई डालेंगे उन अपनी ओर करेंगे सभी फंदो को उल्टा ब तो हम उनको सलाई पे लपेट के वापस अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक का लेंगे, यहां पे हमने एक जाली दी और दो फंदो का एक किया, यानि कि जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए, और फिर रॉंग साइड में आ गया है, तो पहले फंदे को हम नीट वाइस लाई डालेंगे, उन अपनी और करेंगे, और अब शेस फंदो को हम उल्टा बुनेंगे, तो यह हमारा छठा लाइन है, और दो लाइन और हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, आठ लाइन का हम बॉर्डर बन लिया है, जिससे चार उल्टे फंदो की धारियां सामने से और चार पीछे से आ गए है, अब हम इन साठ फंदो को पांच भागो में डिवाइड करेंगे, दो फ्रंट के, दो आस्तिन के और एक बैक के, तो चलिए देखते हैं कि हम यह कैसे करेंगे, तो हमारे पाद साठ फ खा है, छे चे फंदो को बार्डर पे, फ्रंट पार्ट में छे फंदा, आस्तिन में छे फंदा, फर्स डिवाइडर में दो फंदा, सेकंड डिवाइडर में दो फंदा, बैक में सूला फंदा, थर्ड डिवाइडर में दो फंदा, आस्तिन में छे फंदा, फोर डिवाइड में दो फंदा, second front में 6 फंदा, तो हमने 60 फंदों को बाटा है, 6 बाडर का, plus 6 यह हमारा front का, plus 2 divider, plus 6 आस्तिन, plus 2, second divider, plus 16, back का, plus 2, third divider, plus 6, second आस्तिन, plus 2, four divider, plus 6, यह front और plus 6, यह हमारा border का, तो हमने 60 फंदों को इस तरह divide किया, तो चलिए friends, अब हम sweater पे इसे बनाते हैं, तो पहले फंदे में हम ऐसे neat twice लाइड डालेंगे, उन अपनी और करेंगे, यह हमारा 9th रो है, और 5 फंदा उल्टा बुनेंगे, तीन, चार, पांच, तो यह 6 फंदे हमारे border के हो गया, अब उन दूसरी और करेंगे, 6 फंदा सीधा बुनेंगे, दो, तीन, चार, पांच, और 6, यह हो गया हमारे left side के front का, अब उन अपनी और करेंगे, और जाली देते हुए, दो फंदो को सीधा बुनेंगे, यह हमारा first divider हो गया, अब उन अपनी और करेंगे, और 6 फंदो को जाली देते हुए, सीधा बुनेंगे, तीन चार पाँच छे ये हमारे आस्तिन के फंदे हो गए अब उन अपनी और करेंगे दो फंदों को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे तो ये दो फंदे हमारे सेकंड डिवाइडर हो गए, अब उन अपनी ओर करेंगे, सोला फंदों को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे, तो सोला फंदे हमारे बैक के हो गए, अब उन अपनी ओर करेंगे, जाली देते हुए दो फंदों को सीधा बुनेंगे, ये हमारा दिवाइडर हुआ उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए छे फंदों को सीधा बुनेंगे दो तीन चार पांच छे यह हमारा सेकंड आज तीन हुआ उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए दो फंदे सीधे बुनेंगे यह हमारा फोर्थ दिवाइडर हुआ उन अपनी और करेंगे छे फंदा जाली देते हुए सीधा बुनेंगे चार पांच छे और अब लास्ट में छे फंदे बचे हैं तो उन अपनी और करेंगे इन छे फंदों को हम उल्टा बुनेंगे यह हमारे बॉर्डर के फंदे हैं अब हम रॉंग साइड में हैं यह हमारा दस्वा लाइन है तो हम पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई जालेंगे उन अपनी और करेंगे और सबी फंदों को उल्टा बुनेंगे पूरी लाइन हम उल्टा बुनेंगे अब हम फिर सामने की तरफ हैं पहले फंदे में ऐसे नीच वाइस लाई जालेंगे उन अपनी ओर करेंगे और पांच फंदे उल्टा ये हमारा ग्यारवा लाइन है तो हमने बाडर के फंदे उल्टे बुन लिए उन दूसरी ओर करेंगे और छे फंदा उल्टा बुनेंगे और सीधा बुनेंगे तो छे फंदा हमने सीधा बुना, अब उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदे जाली देते हुए सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने सीधा बुन दिये, अब उन अपनी ओर करेंगे और फिर जाली देते हुए छे फंदा सीधा बुनेंगे यह हमारे आस्तिन का फंदा है, 6 फंदे हम जाली देते हुए सीधा बुनेंगे तो 6 फंदा हमने सीधा बुन लिया, अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए 4 फंदे सीधे बुनेंगे तीन और चार, चार फंदे हमने सीधा बुन लिया, अब उन अपनी ओर करेंगे और 16 फंदे जो हमारे बैक के 16 फंदे हैं, उन्हें हम सीधा बुनेंगे तो हमने 16 फंदो को सीधा बुन लिया, अब उन अपनी ओर करेंगे और 4 फंदो को जाली देते हुए सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, यह हमारा थर्ड डिवाइडर हुआ, अब उन अपनी ओर करेंगे, आज तीन के 6 फंदे हैं, उन्हें हम सीधा बुनेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे, यह हमारा 4 डिवाइडर है, जाली देते हुए 4 फंदया सीधा बुनेंगे अब उन अपनी ओर करेंगे, और हमारा यह आस्तिन के 6 फंदे हैं, उन्हें हम सीधा बुनेंगे आस्तिन के 6 फंदे हमने सीधा बुन लिया, अब बाडर के 6 फंदे बचे हैं, जिने हम उल्टा बुनेंगे रॉंग साइड में हम पहले फंदे को नीट वाइस लाई डालेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, और 6 सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे अब हम सामने की तरफ हैं और ये हमारा 13 वाइन है, तो पहले फंदे में नीट वाइस लाई डालेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, 5 फंदा उल्टा अब उन दूसरी ओर करेंगे, और अब हम 8 फंदों को सीधा बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये जाली के दोनों फंदे हमारे फ्रन्ट में आ जाएंगे, और ये दो डिवाइधर के फंदे बुढ़ जाएंगे, इन में हम जाली देते हुए सीधा बुनेंगे, 2 फंदे सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी ओर किया अब देखिए आज तिन में छे फंदे थे दो फंदे इधर से बढ़ गए दो फंदे इधर से बढ़ गए तो हो गया दस फंदे तो अब हम जाली देते हुए दस फंदों को सीधा बुनेंगे अब फिर उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए दो फंदे सीधे बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे अब ये हमारे बैक के फंदे हैं 16 फंदे थे दो फंदे इधर से बढ़ गए दो फंदे इधर से बढ़ गए तो हो गए 20 फंदे, तो जाली देते हुए हम 20 फंदों को सीधा बनाएंगे तो हमने 20 फंदों को सीधा बन लिया, अब उन अपनी और करेंगे और 2 फंदों को जाली देते हुए सीधा बनेंगे फिर उन अपनी और, अब ये हमारे आस्तिन के फंदे हैं तो उन अपनी उर करेंगे 10 फंदों को सीधा बनेंगे अब यह हमारा 4 डिवाइडर है उन अपनी उर करेंगे जाली देते हुए 2 फंदा सीधा जाली देते हुए 8 फंदा सीधा बनाएंगे बाडर के 6 फंदे इन्हें हम उल्टा बना लेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे अब यह हमारा 15 वा लाइन है बाडर के फंदों को हमने बुन रिया और 15 वे लाइन में हम अपने 13 वे लाइन को ही दूर आएंगे यानि की हम 8 फंदों को सीधा बनेंगे तो आठ फंदों को हमने सीधा बन दिया अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए 4 फंदे सीधे बनेंगे दो, तीन, चार अब उन अपनी और करेंगे ये हमारा आस्तिन के फंदे हैं तो पिछली लाइन में हमने दस फंदे सीधे बुने थे तो इस बार भी हम दसी फंदे सीधे बुनेंगे और दस और देखिए ये जाली है तो यहीं पे हमें जाली देना है उन अपनी उर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदों को सीधा बुनेंगे चार फंदों को सीधा बुना उन अपनी उर किया और ये हमारे बैक के फंदे हैं तो बैक के फंदों में हमने पिछली लाइन में 20 फंदे बुने थे जाली देते हुए तो इस बार भी हम 20 ही फंदे बुनेंगे तो बीस फंदों को हमने जाली देते हुए सीधा बुन लिया अब देखिए हम जाली के पास आ गया तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदे सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार अब उन अपनी ओर करेंगे यह हमारा थर्ड डिवाइडर था अब यह आस्तिन के फंदे हैं तो जाली देते हुए 10 फंदों को हमने पिछली लाइन में बुना था तो इस लाइन में भी हम जाली देते हुए 10 फंदों को सीधा बुन लेंगे देखिए हम जाली के पास आ गया तो उन अपनी ओर करेंगे जाली देते हुए चार फंदे सीधे बना लेंगे दो तीन चार जाली देते हुए आठ फंदा सीधा बुन लेंगे अब लास्ट में छे फंदे बचे हैं तो उन अपनी और करेंगे और इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे और रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे देखिए फ्रेंट्स ये हमारा सत्रहवा लाइन है तो हमने शुरुआत में देखिए छे फंदों को बुनकर दो फंदों पर जाले दिया था तो नवे लाइन में हमने छे फंदों को बुना फिर जाले दिया फिर दो फंदे सीधे फिर जाले ग्यारवे लाइन में हमने जाली के उपर जाले दिया था और बीच में चार फंदे सीधे आ गया थे तेरहवे लाइन में फिर ये दो फंदे जाली के दो फंदे हमारे front में शामिल हो गए और 6 से 8 फंदे हो गए और फिर हमने दो फंदों के दोनों तरफ जाले दिया पंदरहवे लाइन में फिर हमने जारली के उपर जाली दिया और बीच में जारली के बीच में हमारे चार फंदे हो गया तो इस तरह ये एक फूल की तरह बनता चला जा रहा है देखिए फ्रांस दू दू तीर्छी जालिया बनाते हुए हमने तोटल आठ तीर्छी जालिया बनाई है देखिए एक दू तीन चार पांच चेस साथ आठ यानि सूल फंदे इस साइड में बढ़े और सूल फंदे इस साइड में बढ़े चार डिवाइडर है तो 32 यहां 32 यहां 32 चार डिवाइडर है तो हम हम टोटल 128 फंदे बढ़ गये 32 32 32 टोटल 128 फंदे बढ़ गये 60 फंदे हमारे हमने 60 फंदे से शुरू किया था 128 फंदे बढ़ गये तो टोटल हो गये 188 इस्टिचस और जब हमने 8 लाइन यह बना लिया यानि डिवाइडर के एक तरफ 16 फंदे हो गये तो हमने 5 उल्टे धारिया बनाई है देखिए 5 उल्टे फंदो की धारिया बनाई है तो 3 उल्टे फंदो की धारिया सामने से आई है और 2 पीछे से आ गये है तोटल 5 धारिया बन गये है तो यहाँ पर हमारे baby frog का चोली complete होता है देखिए ये इस तरह बनके त्यार हुआ है ये इस तरह बनके त्यार हुआ है और अगर हम इसे full करें तो ये कुछ इस तरह बनके त्यार हुआ है तो देखिए friends कितना कुपसुरत दिखाए दे रहा है इस समय इसकी लंबाई है और इसकी देखिए हम लंबाई देखे तो साघए पाँच इंच ये त्यार हुआ है और एक वात और बता दू ये मैंने बटन होल बनाने के बाद जब हमारे देखें, दस धारियां हो गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस तो हमने दूसरा बटन हूल बना लिया है बटन होल बनने के बाद 10 धारियों के बाद याने 20 लाइन बनाने के बाद हमने दूसरा बटन होल बना लिया है तो इस तरह हमारा ये चोली बन के बेबी फ्रॉक का चोली बन के त्यार हुआ है जुरुवात में हमने 6 फंदे रखा था 16 फंदे बढ़ने के बाद यहां पर हो गया है 22 फंदे दिवाइडर पर 2 फंदे थे आस दिन पर 6 फंदे थे और 16 फंदे इस साइड में 16 फंदे इस साइड में याने 32 फंदे बढ़ने के बाद यहां पर स्टीचेज हो गया है 38 आस्तिन पे हमारे पास 38 stitches है बैक में 16 फंदे से हमने शुरू किया था 32 फंदे बढ़ जाने के बाद हो गए है 48 stitches इसी तरह दूसरे आस्तिन में भी 38 stitches और फ्रंट में 22 stitches टूटल हो गए 188 stitches हमारे पूरे हो गए है तो 60 फंदे से हमने शुरू किया था 16 जाली बनने के बाद अब हमारे पास है 188 stitches और इस समय जोली बन के त्यार है यदि आपको मेरा ये वीडियो मेरा ये डिजाइन अच्छा लगा हो तो क्रिप्याई से लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें